फिल्में दुबारा बनना शुरू हो गए सर हाँ मैंने भी एक फिल्म में इंट्री लगाई है लोगो ने बड़ा एप्रिशेट किया एक शाह फिल्म तो इत्फाकर उसमें मैं भी हूँ तो ये बहुत अच्छी बात है हमारे मुल्क के लिए और हमारे आर्टिस्टों के लिए बल्के मैं तो ये कहूँगा कि बहुत सारे मुल्क हैं जो कि रवेन्यू जब देते हैं तो सेकंड जो होता है वो हमारे इंडस्ट्री देती है तो हमारी फिलम इंडस्ट्री हमने भी काम किया लेकिन दुख होता है कि वो काम जो है वो पूरा ना हो सका तो हो सकता है अब जो जनरेशन आई है जो आटिस्ट आ रहे हैं तो उमीद है कि तुबारा से लाइव ट्रांस्मिशन में इस तरह के छोटे-छोटे हाथ साथ होते रहेंगे मुझे लग रहा है बहुत जजबे से पका रही है मैं आपसे थोड़ा सा मैंने सोचा था कि वक्त लेके हम थोड़ी सीरियस बाते करने के बाद फिर मैं आपसे कहूंगी लेकिन मुझे चांद ग्रहन में आप बहुत अच्छे तरीके से आदे हो मुझे सरमत मैं अक्शली इनका इंतजार करती थी कि कब आएंगे आपकी इनका खुलाम, मिटिय जामानू, और टीफु सुल्तान, तो उन में से भी मैं मतलब मेरे जब भी कोई कोशिश करता हूं तो एक मेरा सीरियल था जैसे रविश है, उसमें एक छोटा सा चाकू मेरे हाथ में होता था, तो यह एक हम कहते हैं कि जी तक्या कलाम जो है, तो तक् वो आर्टिस्ट की मकूबिलत जो होती है, वो उसमें होती है, तो यह प्राइवेट है, ड्रामा चांद गिरन, तो मैं उसका एक वो जो डायलाक आप कह रही हैं, तो वो जरूर आपको सुनाएंगे, इनिशाला ताला, सुना ही तूँ क्या? जरूर सुनाएंगे से, हम तो तो किसको देखे सुनाएंगे, आपको या ड्राक्र सावा को? क्योंकि मेरे सामने एक बहुत अच्छी आर्टिस्ट फर्याल गोहर सावा होती थी, और जब मैं उसको, क्योंकि उसके पीछे ही मेरा फूरा कुछ, सब कुछ लुट चुका था, तो जब मैं उसको देखता था और जब मैं आता था उनके यहां, तो यही होता था कि, आय हाय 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 गुलबहार भेगम, अरे अब तो दिल बर अंदर आ चुका है, बैठने को नहीं कहोगी, मेरी जान के ठोटे, हाई चुट